नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है कपिल बारसकर मैं कौटिल एक एडमी बोपाल साका से मैच का एक फैकेटी बोल रहा हूं और मैं आपको एक बहुत ही ब्राइट इस्ट्रेंट जो हमारे से सीजियल के है और जिनका सेलेक्शन 2018 के एकजाम में हुआ है उनका मैं आपसे आज introduction करवाऊंगा उनसे रूबरू करवाऊंगा और कुछ हमारे questions कुछ सवाल और जवाब होंगे और मैं आपको इस interview के माद्यम से कुछ guidance देना चाहता हूं कि SSC की तयारी SSC CGL की तयारी हम किस तरीके से करें किस तरीके से हम उसमें successful हो सकते हैं तो मैं आपसे मिला रहा हूं हमा जो SSC CGL का सफर है यह कब से चुरू हुआ है किस समय आपने काटिल एकडमी ज्वाइन की और कितने साल आपको प्रपरेशन में लगे और इस दौरान क्या आपकी बाधाय आई है मुझे मैंने कोटल एकडमी को 2016 में जॉइन किया था लब लास्ट दिसंबर के मंत में ठीके सर और फर्स्ट अटेम मेरा 2017 था जब स्टार्टिंग में था यह उसके बाद यह जो मेरा पेपर क्रेक हुआ है यह 2018 वाला है 2017 में मैं मेरिट से आउट था यह इसके बाद मतलब य 2019 से यह 20 में हुआ है 2019 में हुआ है क्योंकि इसके पीछी रीजन था कि 17 पे सुप्रियम कोट में केश चल रहा था तो बोड डिले होते गया बोड डिले होते गया तो एससे ने इसको कंड़क्ट तब किया नहीं कि हम पुराना रेजल्ट कर देंगे तो इसके बाद हम इसको पूलेंगा ठारा तो यह पेपर हुआ ठीक है इसके बाद जॉइनिंग रिजल्ट इसका आया है 2021 में अप्रेलमेंट में ठीक है और इसकी जो जॉइनिंग मुझे मेरे डपार्टमेंट ने दिये है जनवरी 22 में दिये है 2022 में तो इस दौरान जैसे आपने कॉटिल एक एड 2016 में जॉइन किया था या फिर 2017 ही बोल सकते आप उसको और 2018 का आपने एक्जाम क्रेक कर लिया ठीक है तो इस दौरान आपको यहां संस्था से या फिर अपने घर से क्या चैलेंजिस हुए है क्या सुविधाय मिली है या क्या मदद मिली है इसके बारे में बताएए सर मेरी जो प्रिप्रेशन है सर वह लगबग 6-7 मैने में 70% के करीब हो गई तब ही हमारा मतलब 2017 में यह क्रेक हुआ प्री भी निकला मैंस भी निकला टीर 3 भी होता है इसमें ठीक है वह भी क्रेक हुआ फिर जाके लगबग फुल कंप्लीट मानें तो एक साल का डूरेशन लग गय तो बीच में क्या होता है सरे कुई इस एक टेले हो जाता है तो स्टुदेंटिंट्स में गैप अजाता है वह छूड़ अभी काप ही होती हैं थो इतना कोई भी मろう कर सकता है नहीं है कि आपको ज्यादा टाइम लग रहा है कुछ नहीं और इसमें चैलेंज सर्फ यह रहे कि थोड़ा ही डिले रहा कि टाइम पे सोचा था कि जल्दी हो जाएगा यह जो पिछले साल रिकॉर्ड चल रहे थे तीन-चार साल पहले उसमें तो वह सब टाइम पे करवा रहा लेकिन एक केस की वज़े से वह डिले हुआ फिर अठारा में आके इसका फॉम आए थे सर लेकिन पेपर मतलब हो तो जॉइनिंग आते आते हैं थोड़ा साफ ने टाइम हो ही है यह जन्वरी 2022 अब लेकिन अब तो थोड़ा उसने बोई सर देखके एससी ने बहुत इंप्र प्रिट कर दे रहें क्योंकि इसमें टीर 3 भी अटा दिया आया था नया पॉर्मेट में तो उससे भी टाइम डिरेशन बचेगा प्लस जब हमने 2017 का दिया था तो उस टाइम इनों ने डेस्ट के लिए अलग से लग से लो आया था ठीक है सर टीर 3 के लिए अलग से सब चीज ठीक है तो उसमें भी अब यह टाइम बचेगा प्लस सबसे बड़ा जो टाइम कंजूमिंग था सर टीर 3 एसे रिटन वाला क्योंकि सर वो रिटन रहता है तो चेकिंग में किसी को भी हो सर वो तो मैंपावर जादा भी लगेगी और टाइम भी जादा लगेगा उस चेकर मे सर वो डिलेव रहा था तो अब वो हट गया तो अब कम से कम वो तीन-चार महीने तो वो कम हो गया आपके है ना प्लस और एक ही दिन में सब कुछ करवाना ऐसा नहीं कि इसको करवाना तो अब मुझे लग रहा है कि जैसे इसका दिसंबर में पेपर होगा है ना प्री तो अ तो SSC ने दिया है तो SSC ने टायर 3 तो पूरी तरीके से हटा दिया है और टायर 1 में जो है तो टायर 1 को कौलिफाइंग किया है यह स्कोरिंग होगा मतलब कटाफ तय होगा कि कितने बच्चे टायर 2 में एक्जाम देंगे या मेंस में एक्जाम देंगे तो कटाफ तो है वो भी आपने नोटिफिकिशन में देख लिया होगा बड़ टायर टू जो है स्कोरिंग है इसी से फाइनल कट आप हमारा बने का इस बार से और करीब-करीब जो जिस तरीके से इस बार इंप्रूव किया है तो करीब-करीब दस मैंनों में यह दस से ग्यारा मैंनों में तो हम थोड़ा सा जानना चाते है उनसे कि भाई जो पोस्टिंग है वो किस तरह से है क्या वर्क चैलेंजेस है यहां पर आपकी प्रमोशन रेट खास कर बच्चों के लिए यह बहुत बड़ी चीज होती कि भाई फर्स ग्रेट ऑफिसर जैसे आप सेकेंड ग्रेट ऑफिस और इसकी जो इनेंट सेलरी 40,000 के अप्रॉक्स है और ग्रॉस तो 58-59 बनती है जिसमें से हमारा HR वगरा डिडक्ट हो जाता है और NPS वगरा तो 40,000 के अप्रॉक्स आती है और यह सर सिटी के साब से भी चेंज हो जाती है कि एक्स वाइज तीन कैटिगरी में होती ही तो सेलर पहले से तो मैं बोलूँगा हर इक डेपाटमेंट में इंप्रॉमेंट आया ठीक है सर की जैसे देखा जाया है पहले सोचते थे कि आरे सरकारी जौब है इसको करलो कोई काम नहीं होगा या कुछ नहीं होगा तो अब कोई भी गवर्मेंट जौब है बर्क तो आपको सब ज अब लगा ग厘 अधिकारि है ठीक है आपको अप्रिसी करते है कि रहता यह जौब क्राइस थो बाहर हो सकता है को यह बाहर हो सकता हैQué р joyful है यह तो कर दो में सर यह अभी तो सी की रहें सर हम स्टार्टिंग में हैं तो जान रहे हैं डेपार्टमेंट कैसा क्या है क्या नहीं लेकिन सर बर प्रोफाइल मतलब मुझे सर सही लगी कि उसकी ठीक है कि आपको एक काम है क्या करना है आपको ऑडिट करना है ऑडिट का ही काम रहता है सर की म सबसे ज्यादा मैं जैसे बूल चुका हूँ कि बच्चों को सबसे पहले यह पूछते हैं कि सेकेंड ग्रेट ऑफिसर बने है तो सर्फ ग्रेट ऑफिसर कितने साल में बन जाएंगे तो जैसे आपने बुला ओडिटर तो ऑडिटर की पोस्ट अगर आप मान लिए जैसे फर्स अब लेविल फाइब से आपको डारेक्ट काहां प्रेट पोस्ट है अब लेविल फाइब से आपको डारेक्ट काहां पहुंचा देते हैं आपको लेविल एट पे यदि वो एक्जाम आपका किलियर हुगा तो आप डारेक्ट लेविल एट पे पहुंच जाएंगे जाएंगे फिर उसके बाद ठीक है तो लेवल एट जो है वो मतलब गैजेटिट इड पोस्ट है ग्रूप B की है ओके 500 ग्रेट पर कर दिया जाता है 4800 से अपने आप पहले 500 हो जाओं यह 500 क्यों कर रहा है पहले सर एक ऑडिट ऑपी सर होता था उसकी पोस्ट को इन्होंने हटा दिया आया भी है ना पहले वो साथ-आठ साल में प्रोमोशन होता था तो इन्होंने वो प्रोमोशन ना दे करके को फाइनेंसियली वेनिफिट पहुंचाने के लिए चार साल कर दिया लेकिन वो पोस्ट उन्होंने वो हटा दी कि आपको अडिट ऑपी से मतलब हटा रहे हैं लोग तो आप चार साल में 400 ग्रेट पर पहुंच जाते हैं ठीक है उसके बाद फिर आपको लगते हैं आठ साल कि आप लग जाता है पिर सीनियर ऑडिटर और जनरली यदि मैं बोलू तो यदि कोई और यह जाब ओडिटर सेलेक्ट हुआ है तो एसी डिये तक पहुंच जाता है रिटायर्मेंट तक कि अडिशीडिये एसी डिये तक पहुंच जाएगा असिस्टेंट कंट्रोल्र ऑप देफेंस अपांट करीब आप यह करीब 9 साल में हम लोग 5000 पे पर पहुच सकते हैं पर सकते चाइब आप जानते हैं जैसे कि फाइस ग्रेट ऑफिसर की पर ग्रेट होती है और किस तरह से प्रमोशन होते हैं फार्स ग्रेट ऑफिसर कितने दिनों में बन जाते हैं तो इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद अगला प्रशन हम कुल्दीब जी से पूछते हैं कि जो हमारे वरतवान में विद्यारती है जो SSCCL की तयारी कर रहे हैं और जो भव सोफ नहीं कि जो हमसे सर्व मेरे टाइम पर मेरे से गलती क्या हुई थी हम लोग कर देते थे आर्ट वर्किंग में कि जब पेपर आ गया तब लिया पर गया तो छोड़ दिया यह नहीं करना है ठीक है कि आपको अपको सब्सक्क्राइब आप एसा नहीं करना कि तीन महीने ठीक है उनके लिए अच्छा मौका दिया है कि जो पुराने स्टुडेंट थे मालो जो पुराने दो-तीन साल से तैयारी करके बैठे हुए थे उनको भी उसी लेविल पर ला दिया है कि इसी लेवल चेंज करके उसका फॉर्मेट चेंज करके तो जो नए बच्चे आये हैं तो आपको इसको गैप नहीं करना किसी आलत में ठीक है आप कम पढ़िए ठीक है यह अंसा नहीं कि आपको 8 घंटे ही पढ़ना है या 10 घंटे ही पढ़ना इससी इतनी वह नहीं है सर कि आप 5 घंटे भी देंगे ना तीन से 4 में लेकिन बस continuous होने चाहिए आपका कि continuous आपको बना के रखिए कि हमें इतना पढ़ना है और यह जो हम लोग करते थे सर हमारे टाइम पे कि जब पेपर आये तब तो लग गए सर या पेपर महलों चला गया वो पर चला नहीं हो रहा है सर कि उसमें सेलेक्शन नहीं होगा तो हम उसमें कर देते थी कब दो बार आएगा तब अब अंगली बार आएगा तब हम उसकी प्रिपेर करेंगे फिर से वही तीन वाईने के टाइम तो उसको करना नहीं है ड्याइप आपको रखना नहीं है ठीक है कंटिनू हाँ यह है कि आप जैसे पहले पेपर के टाइम आप छे गंटे दे रहे थे टाइम में आप उसको त आतार प्रयास करते रहना है अगर आप तैयरी कर रहे है तो आप उसको रेगुलर रखें और को सिस करें कि जल्दी जल्दी पहले प्रिपेर हो जाए क्योंकि आप एक्जाम जैसे बच्चे अपने अजनल यह करते हैं कि एक्जाम आया तब प्रिप्रेशन चालू करते हैं वह नोटिफीशन तो इसलिए आता कि आप प्रिपेशर जितने बच्चे है आप आ जाईए तो आपको पहले से होना है और पहले से प्रिपopolyसर रखे, टायर वन की रूक और साथ में टायर टू की रखे कि टायर टू मेंसां एक यह जुट्ढ बढ़ा एक्जाम घजाम की न धन्यवाद करना चाहूंगा कि उन्होंने अपना एक्स्पिरियेंस हमज़ारे साथ हमारे काउटे लेके बच्चे और जो भावी स्टुएंट्स है या फिर जो ऐसे सीजिल की तैयारी करना चाहते हैं उनके साथ शेयर किया उसके लिए मैं उनका बहुत-बहुत आभारी हो ब जुए एक कर फ्रका भावी